हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम लोग जानेंगे SSC CGL 2024, 2023, 2022 में क्या कितनी वैकेंसीज आई थी और 2024 में इस बार कितनी वैकेंसी आने वाली है। इन सारी चीजों को आपको मैं जानकारी दूँगा। SSC CGL होता क्या है, इसके आपके जो है पैटर्न क्या होते हैं एग्जाम में, क्यों इतना बच्चों के बीच में ये एक क्रेज रहता है SSC CGL को लेकर के। हर साल जो है लाखों एस्पिरेंट्स जो है SSC CGL में फॉर्म भरते हैं। इन सारी चीजों की मैं आपको एक बाई जो है एक एक करके सारी डिटेल में दूँगा। तो जानते हैं, सबसे पहले यहाँ पर कुछ आपको इंपॉर्टेंट चीजें मैं बताने चल रहा हूँ। सबसे पहले मैं बात करता हूँ यहाँ पर कि SSC CGL जो है इसमें पिछले साल में कितनी वैकेंसी आपकी आई हुई थी। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो SSC CGL मतलब कर्मचारी चयन आयोग, जिसका पूरा नाम होता है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन। ये भारत सरकार की एक संस्था है जो हर साल लाखों की संख्या में जो है पोस्ट निकालता है और उसमें जो है वैकेंसी जो है क्लियर करके बच्चों को जो है सिलेक्ट करता है। और जिस डिपार्टमेंट में वैकेंसी होती है उसको ये एग्जाम करा करके इसको वो सौंप देता है। आई बात समझ में? SSC CGL, तो एसएससी मतलब होता है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, सीजीएल मतलब होता है कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल एग्जाम। ठीक है, ये ग्रेजुएट लेवल पे एक एग्जाम होता है जो सेंट्रल लेवल की वैकेंसीज को, जैसे excise inspector, income tax officer, इन सब चीजों के लिए जो है इसकी वैकेंसी निकाली जाती है। आगे अगर हम बात करें तो सीजीएल 2024 जो है ये आपका कब आएगा, तो यहाँ पे एक IMPORTANT INFORMATION है आपके लिए। SSC CGL 2024 का जो नोटिफिकेशन है वो आपका रिलीज होगा 11 जून 2024 को। सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो है आप अभी आपके पास अच्छा खासा टाइम है, आप हमारे साथ जुड़े रहिए, वन बाय वन करके सारी डिटेल आपको हम देते रहेंगे। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि एक एक नोटिफिकेशन, एक एक इंपॉर्टेंट चीज आपको जो है मैं पहुंचाता रहूं। सीजीएल 2024 का नोटिफिकेशन आपका जो है 11 जून को आएगा। और बात की जाए एग्जाम की, तो ये 2024 के अगस्त और सितंबर में जो है इसका एग्जाम जो है कराया जाएगा। इस एग्जाम की बात करें तो इस बार जो है 2024 में दोस्तों इस बार कम से कम 20,000 प्लस वैकेंसी आने वाली, ये टेंटेटिव पोस्ट है, अभी इसके बारे में नोटिफिकेशन आउट नहीं हुआ, ये अंदर से बात पता चली है। ठीक है, इसके बारे में आपको जो है IMPORTANT INFORMATION मैं ये देना चाहूंगा कि इसका जो EXAM PATTERN होता है वो आपका कुछ ऐसा होता है कि यहाँ पे आपको जो है टीयर वन देखने को मिलेगा, जिसको आप प्रीलिम्स भी कहते हो। उसके बाद अब जब टीयर वन आप पार कर लेंगे तो अब आपको फिर जो है टीयर टू पार करना होगा, मतलब फिर से सेम लगभग वैसा ही एग्जाम होता है। आपको इसके बारे में अगली वीडियो में हम डिटेल में बताएंगे।
तो टीयर वन एक होता है, इसको जब आप पार करेंगे दो तीन महीने के बाद जो है इसका एग्जाम होगा, मेंस का एग्जाम होगा। और जब मेंस एग्जाम आप क्लियर कर लेंगे तो टीयर थ्री, जिसको डीईएसटी बोला जाता है, डाटा एंट्री स्पीड टेस्ट, ठीक है, टीयर थ्री जो है डीईएसटी होता है। इसमें आपको जो है ध्यान रखना है कि यहाँ पर जो आपके प्री और मेंस के एग्जाम है, प्री और मेंस के एग्जाम में आपको सेम पैटर्न लगभग रहेगा। चार सब्जेक्ट होते हैं, मैथ होता है, रीजनिंग होती है, जीएस होता है और इंग्लिश होता है। सेम यही चार सब्जेक्ट यहाँ पे भी रहेंगे, मैथ यहाँ पे भी रहेगा, रीजनिंग यहाँ पे रहेगी, जीएस रहेगा और इंग्लिश रहेगी। मेंस में और प्री में दोनों में सेम। मेंस में एक चीज और प्लस कर दी जाती है, यहाँ पे कंप्यूटर के कुछ क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि कंप्यूटर के जनक कौन है, कंप्यूटर में ये चीज कैसे क्या काम करती है, ठीक है। अगर आपको जो है आ, कुछ शॉर्ट कीज वगैरह के बारे में पूछते हैं तो इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और डेटा एंट्री स्पीड टेस्ट में यहाँ पे एक तरीके से आपको मैं बता दूं, आपकी टाइपिंग, आपसे टाइपिंग मांगेंगे और टाइपिंग जो है बहुत आसान होती, ज्यादा नहीं, ये 27 वर्ड पर मिनट के आसपास होती है। नोटिफाइड नहीं किया होता है, लेकिन एवरेज जा करके लगभग इतना ही बनता है, 27 वर्ड पर मिनट के आसपास, और इंग्लिश में केवल होती है। जी हाँ दोस्तों, केवल इंग्लिश में आपकी टाइपिंग होती है, हिंदी का कोई टाइपिंग नहीं होता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप जो है चैनल को सब्सक्राइब कर दें, अपने दोस्तों के बीच में भी शेयर करें और जुड़े रहिए हमारे साथ में, ताकि आगे की एक एक अपडेट जो है आपको C H S L, C G L, C P O, इन सारी चीजों की वैकेंसी के बारे में आपको जो है एक एक इन्फॉर्मेशन मैं देता रहूँ। Thank you so much.